मैम से मेरा क्वेश्चन है कि मैम हैदराबाद के जो मुसलमान हैं तो क्या आपको लगता है कि इस चुनाव में वो asaduddin owaisi को छोड़कर आपको वोट करेंगे?
मैं आपसे एक बात कहती हूँ, क्या जिंदगी सिर्फ वोटों के अलावा कुछ नहीं है? जिन लोग हर पल डर से जीते हैं, एक एग्जाम्पल देती हूँ मैं, एक नाम है मोहम्मद पहलवान, जो असद जी के साथ काम करते थे पहले ही, वो पहला पहलवान के नाम से कहला जाते हैं क्योंकि वो दंगल और जो अखाड़ा होता है ना, वेरी ओल्ड स्टाइल के पहलवान है। उनके बेटे और वो एक सोशल वर्कर थे जो असद जी के साथ काम करते थे ए I am I am में। वहां के वक्फ बोर्ड के जो लैंड्स है उसमें एक श्मशान है मुसलमानों का, उसको तोड़कर घर बनाने के चक्कर में पड़ गए थे ए I am I am वाले। तो ये दोनों गए और पूछे साहब इसको तो बख्श दो साहब, ये वक्फ बोर्ड का है और अपने कुरान में लिखा हुआ है कि ये गलत है, नहीं करना चाहिए। पहलवान है, लेकिन जाके पूछा ये बात। तब दंगा फसाद हुआ जिसके अंदर अकबरुद्दीन जी को और ओवैसी जी को बहुत अच्छी तरह से पता है किसको कैसे भड़काऊ बात कहना चाहिए। माँ बहन के गाली देते हैं तो पहलवान सब थोड़ी चुप बैठेंगे, भैया बताइए। तो बच्चा गुस्से में आ गया, पहलवान साहब वैसे भी ठहरे थे, सतर्क है उन्होंने, लड़का जवान है, नहीं ठहर पाया, अकबरुद्दीन को मार दिया। क्या हुआ, जिंदगी उसमें इतने साल सलाखों के पीछे पड़ गए। अब आम इंसान की बात समझिए साहब, जो छोटे-छोटे मदरसा चलाते हैं, पसमंदे घर से हैं, अगर हम ये कहें कि हम ये करेंगे तुम वोट देने के लिए, तब हम में और असद के बीच में क्या फर्क रह गया भैया। जब मोदी जी प्राइम मिनिस्टर उज्ज्वला योजना लेके आए थे, जो सिलेंडर देना था औरतों को, क्या सिलेंडर के ऊपर उन्होंने लिखे थे ये मुसलमान का सिलेंडर है, ये सिख का सिलेंडर है, ये हिंदू का सिलेंडर है? क्या आप समझते हैं उन्होंने इसीलिए सिलेंडर दिए उन सारे औरतों का जिसमें मैक्सिमम प्रतिशत मुसलमान घरों के औरतों को गए हैं। I have a data also which I will let you know. तो वो इसीलिए दिए क्योंकि वो गरीबी जानते हैं, वो इसीलिए दिए कि जो तकलीफ उनके माताजी ने देखी है वो कोई भी माँ नहीं देखना चाहिए। साहब हम इसी दिल से काम करते हैं, हम यही चाहते हैं, प्रार्थना करते हैं कि वो सारे पसमंदा वुमेन स्त्री जो है या सारे उस गरीब मुसलमान है, जागो भाई जागो, जागो कि आपके खुद के कौम के लोग ही आपके ऊपर ऐसे जुल्म कर रहे हैं, भड़का हुआ भाषण देकर।
माधवी जी, आप चुनाव के मैदान में हैं, वोट तो मांगना ही पड़ेगा और मुसलमानों का वोट नहीं मिलेगा उस कॉन्स्टिट्यूंसी में तो कैसे जीतेंगी?
साहब अभी बीफ का नाम लेकर आप वोट मांगेंगे, अयोध्या का राम मंदिर लेके आप वोट मांगेंगे, बाबरी मस्जिद के ऊपर भड़काऊ बात लेकर आप वोट मांगेंगे, ये कौन सी बात है साहब? क्या आप उस्मानिस्तान बनाने के जा रहे हैं वहां पर? आप जिन्ना नहीं, जिन्ना के बाप निकल रहे हैं आप इधर।
अरे आप मुझे ये बताइए कि मुसलमान आपको वोट देंगे कि नहीं देंगे?
साहब मुसलमान हमको बराबर वोट देंगे, लेकिन हम उसके लिए काम नहीं कर रहे हैं, आपको ये जानना पड़ेगा।
देखिए, आपकी पार्टी के एमएलए हैं टी राजा सिंह, वो गोश महल से एमएलए हैं।
हाँ जी, जी हाँ,
उन्होंने कहा कि हमें हैदराबाद में मुसलमानों का वोट नहीं चाहिए। उन्होंने कहा कि जो एनर्जी हम मुसलमानों के वोट मांगने में लगा रहे हैं वो एनर्जी हिंदुओं में लगाएं तो अच्छा होगा।
हाँ, तो उनकी पहली सेंटेंस को ले लेते हैं कि हमको मुसलमानी के वोट नहीं चाहिए। इसका मतलब ये नहीं है कि हम वो आके वोट नहीं डालना है। भाई साहब उसको समझने में एक तरीका होता है। उनका कहना है जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में तकरीबन 10 लाख हिंदू हैं और जब असदुद्दीन जी 5 लाख 15 वोटों से जब असद जी जी रहे, क्या 10 लाख हिंदू वोटों की बस नहीं है अपने लिए जीतने के लिए? बस ये बात कह रहे थे वो। आप इसको तो कुछ और ही बोल दे रहे हैं साहब।
मुझे लग रहा है कि वो चुनाव लड़ना चाहते थे, आपको टिकट मिल गया, वो थोड़े परेशान हैं।
<laughs> साहब ये राजा सिंह भाई की प्रॉब्लम नहीं है, पूरे देश में जब भी स्त्री को जब मौका मिलता है तो थोड़ा बहुत तो ज़रा प्रॉब्लम तो होती है ना साहब। तो this is women empowerment issue है साहब। अब चलता है घर में भी कैसा है, अब बोलते हैं ना लड़की को दो जेवरात ज़्यादा खरीद के देते हैं, लड़के मुंह लटका के बैठते बैठते नहीं बैठते बताइए। तो ऐसे घर का मामला है। अब थोड़ा राजा भाई नाराज है तो ठीक है, फिर आके हमारे साथ काम भी कर रहे हैं। अभी परसों मैं उनके घर गई थी तो भाभी मिले थे हमसे, राजा भाई की पत्नी। अरे क्या स्त्री शक्ति है साबुनो, अम्मा हम आपके साथ आएंगे और जाके धूलपेट में पूरा आपके साथ हम अ, अभी अभी कैंपेन करेंगे बोले। तो स्त्री शक्ति के संगठन हो रहा है साहब वहां पर। वही तो मोदी जी चाहते हैं। 33.3 रिजर्वेशन क्यों लाना चाह रहे वो? क्या कि स्त्री शक्ति एक एकत्रित हो जाए और स्त्री बाहर निकले।
जो हैदराबाद की जनता, आप उनके लिए क्या मैसेज देना चाहेंगी? एंड अगर आप वो गा के बयां कर पाए तो और भी अच्छा होगा। <laughs>
లేచింది నిద్ర లేచింది మహిళా లోకం, దద్దరిల్లింది पुरुष प्रपंचం। इसका मतलब है जाग गई औरत और हिल गया पुरुष वहां के।